तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 10th class के उर्दू का चैप्टर नंबर 5 पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है ashiyana. Ashiyana का मतलब होता है घर, जैसे कि हम लोगों का अपना घर होता है। ashiyana का मतलब क्या? घर। आप लोग हो सकता है कि अभी अपने घर में बैठकर मेरा ये वीडियो देख रहे हो, या फिर हो सकता है कि घर से बाहर हो। तो मतलब ये मेरे बताने का मतलब ये है, और इस कहानी में ये बताया गया है कि अपना ashiyana, अपना घर अपना ही होता है, जिस पर अपना हुक्म चलता है। अपने घर की अपनी जिम्मेदारी होती है। आप अपने घर में, अपने आशियाने में जो चाहे कर सकते हैं, दिल खोल कर जो चाहे कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन वही बात करें पराए घर की, दूसरे लोगों के आशियाने की, तो उस पर पराए लोगों का ही हक होता है। जिसका ashiyana उसी का उस पर हुक्म चलेगा, उसी पर उसका, उसी की जिम्मेदारी उसके घर के ऊपर रहेगी, ठीक है। पराए घर में पराए घर का ही अधिकार होता है, चाहे वो बेटे और बहू का ही घर क्यों ना हो, उस पर उसी का हक होगा, आपका हुक्म नहीं चल सकता है। आपका हुक्म आपके अपने आशियाने, आपके अपने घर में चलता है, ठीक है। तो उसी तरह का ये कहानी बताया गया है। इसमें एक औरत की कहानी है। चलिए स्टार्टिंग से मैं आप लोग को कहानी बताती हूँ, और याद रखिएगा ये जो चैप्टर है ashiyana, ये एक अफसाना यानी कि कहानी है। चैप्टर के राइटर यानी कि इस अफसाना के अफसाना निगार है निगार अज़ीम, जो कि एक खातून है। निगार अज़ीम का आप इमेज देख भी सकते हैं क्रोम पर, यानी कि किसी भी सर्च इंजन पर सर्च करेंगे इमेज ऑफ निगार अज़ीम, आप लोगों का मतलब इनका तस्वीर दिख जाएगा, आप लोगों को देख सकते हैं। वैसे चैप्टर के राइटर का तस्वीर देख लिया जाता है तो थोड़ा दिमाग में छप जाता है कि अच्छा चैप्टर के राइटर यही है, है ना। तो आप लोग देख सकते हैं इनका लाइव कन्वर्सेशन भी है, मतलब एक पत्रकार के साथ ये लाइव कन्वर्सेशन की थी, तो आप लोग देख सकते हैं गूगल पर सर्च करके इनका इमेज, ठीक है। तो चलिए इस कहानी को समझते हैं कि ashiyana घर की किस तरह की कहानी इसमें बताई गई है। क्या हम अपने घर में जी खोलकर जो चाहे वो कर सकते हैं, दिल खोल कर? जी बिल्कुल, अपना घर अपना ही होता है ना, जितना जो मन कर चाहे हम अपने घर में ज़मीन पर सोए, फर्श पर सोए, छत पर सोए, कहीं पर भी सोए, अपना हक होता है। अपने खेल में हंसे कूदे बोले जो कुछ करे, अपना घर अपना ही होता है। तो वही कहानी इसमें बताई गई है। चलिए स्टार्टिंग से मैं आप लोगों को कहानी बताती हूँ। ये कहानी है बरकत अली और ज़रीना की। बरकत अली रहते हैं, जो कि ये मतलब इनका नौकरी रहता है, और इनकी शादी हुई रहती है ज़रीना से। मतलब इनका मेन कैरेक्टर, इस कहानी का जो मेन कैरेक्टर आप बोल सकते हैं, मरकज़ी किरदार, वो बरकत अली और ज़रीना है। मैं लिख भी दे रही हूँ, मरकज़ी किरदार, मरकज़ी किरदार यानी कि मेन कैरेक्टर। इस कहानी के मेन कैरेक्टर कौन है? बरकत अली और ज़रीना, और स्पेशली आप बोल सकते हैं बरकत अली है। लेकिन इस कहानी को ऐसे लिखा गया है ना, निगार अज़ीम इस कहानी को ऐसे लिखी है जैसे लग रहा हो कि ये कहानी खुद ज़रीना बता रही है, यानी कि बरकत, बरकत अली की वाइफ, पत्नी बता रही हो, ठीक है। तो कहानी इस तरह है कि बरकत अली और ज़रीना एक दूसरे के हस्बैंड वाइफ रहते हैं और दोनों अपने आशियाने में एकदम खुशहाल ज़िंदगी बिताते हैं।
इन दोनों का दो औलाद रहते हैं, एक बेटी और एक बेटा। बहुत खुशनसीब है, एक बेटी और एक बेटा। बरकत अली और ज़रीनी ज़रीना का कितना औलाद? तो दो औलाद, एक बेटी और एक बेटा। बेटी का नाम रहता है रुकैया और बेटा का नाम रहता है सिराज। रुकैया बड़ी होती है, इसको पढ़ा लिखा कर बरकत अली और ज़रीना बड़े करते हैं, पढ़ती है लिखती है और फिर बड़े हो जाने पर इसकी शादी हो जाती है, अपने ससुराल जाकर खुशहाल ज़िंदगी बिताती है। उसी तरह सिराज को भी दोनों जन मिलकर पढ़ाते लिखाते हैं। सिराज पढ़ लिख कर बड़ा होकर बेंगलोर में नौकरी करने लगता है। सिराज को बेंगलोर में जॉब मिल जाती है और वहीं पर रहने भी लगता है, रेंट पर रूम लेकर रहता है और अपने से खुद से खाना बनाता है और नौकरी करता रहता है। ठीक है, तो क्योंकि सिराज को नौकरी मिल गई रहती है तो फिर इनके जो अब्बू अम्मी हैं यानी कि बरकत अली और ज़रीना सोचते हैं कि अब सिराज की शादी कर दी जाए। अब ये नौकरी कर रहा है, सिराज नौकरी कर रहा है तो फिर अब इसकी शादी कर दी, अब ज़िंदगी में है ही क्या, नौकरी से पैसा मिल रहा है, खुशहाल ज़िंदगी बिता रहा है और बरकत अली ज़रीना को पैसे भी दे रहा है, तो अब क्या है, अब सिर्फ शादी कर देनी है। तो बरकत अली और ज़रीना जो है ना सिराज की शादी कर देते हैं। किस लड़की से? उस लड़की का नाम रहता है इरफाना। ठीक है, इरफाना नाम की लड़की से शादी हो जाती है सिराज की। सिराज और इरफाना ये एक दूसरे के हस्बैंड वाइफ बन जाते हैं और फिर इन दोनों का भी दो औलाद होता है। देखिए, सिराज के अबू अम्मी के दो औलाद, एक खुद सिराज और उसकी बहन रुकैया, और सिराज और इरफाना इन दोनों के भी दो औलाद, एक का नाम था अदनान और एक का नाम था फरहान। दो बेटे थे, मतलब इसके दो औलाद और दोनों ही बेटे। एक का नाम क्या था अदनान और दूसरा का फरहान, याद रखिएगा। अदनान अदनान जो है ना ये नौ साल का था और फरहान पाँच साल का। अब सिराज की शादी भी हो जाती है, बच्चे भी हो जाते हैं, तो सिराज अपने बीवी बच्चों के साथ बेंगलोर में ही जाकर शिफ्ट हो जाता है, वहीं पर रहता है अपने बाल बीवी बच्चों के साथ रूम लेकर। तो फिर अब देखिए हुआ ये कि बेचारे बरकत अली और ज़रीना ये दो जन थे, दोनों के दो बेटे थे, एक बेटी जिसकी शादी कर दी और ये अपने घर चली गई, अपने ससुराल चली गई, और बेटा जो कि इसको मतलब अपने घर पर रहना चाहिए, लेकिन बेंगलोर में नौकरी मिलने के बाद ये अपने बीवी और बच्चों को भी बेंगलोर में ही लेकर रहने लगा। अब अपने आशियाने में बरकत अली और ज़रीना अकेले बच जाते हैं। ज़रीना सोचती है कि देखो हमारा घर, हमारा हमारा जो ashiyana है कितना सूना सूना सा हो गया है, किसी भी बच्चे की रोने की आवाज़, हंसने की आवाज़ नहीं आ रही है। मतलब ऐसा होना चाहिए ना कि जिससे हम जी भर के बातें कर सके, अपने पोते पोतियों के साथ खेल सके। घर तो एकदम सूना सूना है कि किससे बातें करें। तो इस तरह का माहौल हो भी जाता है। बरकत अली भी बोलते हैं कि सच में हम लोगों का ashiyana जो है ना ये एकदम सुन सा हो गया है, सिर्फ हम ही दोनों जन हैं, बेटे और बहू भी नहीं है जिससे हम बात करें। तो एक दिन होता यह है कि सिराज और इरफाना दोनों क्या करते हैं, अपने अब्बू अम्मी, सिराज अपने अब्बू अम्मी और इरफाना अपने सास ससुर को, इरफाना जो कि <laughs> बहू है ना बरकत अली और ज़रीना की, तो ये अपने सास ससुर को अपने घर ही यानी कि बेंगलोर ही बुला लेते हैं कि आप आ जाइए अपने आशियाने में, आप लोग चुपचाप अकेले रह रहे होंगे, सुन सा आप लोग को लग रहा होगा, उससे अच्छा बेंगलोर में ही आप लोग आ जाइए हमारे पास, हमारे घर में हमारे साथ रहिएगा। ठीक है, तो बरकत अली और जरीना सोचते हैं और कहते हैं कि ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग आ जा रहे हैं। बरकत अली और जरीना सिराज यानी कि अपने बेटे और बहू के घर चले जाते हैं। वहाँ पर स्टार्टिंग में तो दो तीन साल रहते हैं, इनको शुरुआत में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, रहने में कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन दो तीन साल बीत जाने के बाद अब इनको उकताहट फील होने लगता है, क्योंकि बरकत अली और जरीना को कोई काम करने ही नहीं दिया जाता था। सिराज जो कि बेटा था और इरफाना जो कि बहू थी, दोनों इतने अच्छे मतलब बेटे और बहू थे ना कि अपने अब्बू अम्मी और ये अपने सास ससुर को कोई काम ही नहीं करने देती थी। जरीना कोई भी काम करने जाती तो इरफाना कहती कि रहने दीजिए अम्मी, आपका ज़माना ख़त्म, अब हमारी खिदमत की बारी है, अब आप आराम कीजिए, अब हम काम करेंगे। देखिए कितनी आप बोल सकते हैं <laughs> सुंदर और सुशील बहू <laughs> जरीना को मिली है कि काम करने नहीं देती है, बोलती है कि आप बैठे रहिए, हम हम का, हम किस लिए हैं, अब आपका ज़माना ख़त्म हो गया, अब हम लोग काम करेंगे, ठीक है। तो कोई भी काम नहीं करने देती है। यहाँ तक कि जरीना नौकरों को भी, उसके मतलब सिराज और इरफाना के घर दो नौकर रहते हैं, तो जरीना नौकरों को भी बताती कि तुम इस तरह से बर्तन ना धो, इस तरह धो, या फिर कपड़ा इस तरह इस्त्री करो, कपड़ा इस तरह सुखाओ, इस तरह डालो, मतलब बताती भी थी ना कि इस तरह काम ना करो। फिर भी इरफाना कहती कि रहने दीजिए अम्मी, मैं बता दूंगी, आप क्यों कष्ट ले रही हैं, आप क्यों इतना टेंशन ले रही हैं। यहाँ तक कि अपने बेटे और बहू के घर में बरकत अली और जरीना को टेंशन लेने का भी हक नहीं था, काम करने तो दिया ही नहीं जाता था, यहाँ तक कि टेंशन भी नहीं ले सकते थे, बात भी नहीं कर सकते थे। हाँ, बात कर सकते थे, एक दूसरे से बात कर सकते थे, लेकिन सिराज और इरफाना के पास उतना वक्त नहीं होता था कि ये दोनों जन बैठकर इन अपने बेटे और बहू से बात कर सके। लेकिन कोई भी काम करने जाते सिराज और इरफाना मना कर देते। सिराज भी, बेटा भी उसी तरह था, अपने वालिद और वालिदा को काम करने नहीं देता था। मतलब ठीक है, काम करने नहीं देना ये अच्छा बात है, इससे पता चलता है कि बेटा सुशील है, ठीक है, बहू सुशील है, ठीक है। लेकिन बहुत ही ज़्यादा ओवर करना कि आप बोलने भी ना दिया जाए कि हाँ इस तरह मत करो, इस तरह, ये तो बहुत ज़्यादा हो जाता है ना। इस तरह लगने लगता है कि हाँ उस उस घर पर सिर्फ उसी का अधिकार है, ठीक है ना। तो बरकत और बरकत अली और जरीना को लगने लगा कि देखो ये बेटे और बहू का घर है, इस पर किसका अधिकार होगा, बेटे और बहू का ही ना अधिकार होगा, इस पर हमारा हक बिल्कुल भी नहीं है, इस पर हम लोगों का हुक्म कैसे चलेगा, ये हमारा ashiyana नहीं है, ठीक है। इन लोगों को अंदर ही अंदर एहसास होने लगा। जरीना भी ये सोच रही थी। और फिर बरकत अली एक दिन खुद ही आकर बोल दिए कि थक गया हूँ जरीना, आराम की ज़िंदगी बिताते बिताते, कब तक हम इस तरह रहेंगे, ना कोई काम ना कोई धंधा, हम लोग कुछ बोलते भी हैं तो हमारे बेटे बहू इतने सुंदर और सुशील हैं कि हमें बोलने भी नहीं देते हैं, काम भी नहीं करने देते हैं, सिर्फ खाना है और आराम करना है, खाना है और आराम करना है, खाना है और आराम करना है।
मतलब आराम करने से भी शरीर में बीमारियां तरह तरह की हो जाती है और मुझे लगता है कि आराम करने की वजह से मेरे अंदर तरह तरह की बीमारियां पनप रही हैं। तो एक काम करो, चलो हम पुराने वाले आशियाने में ही चलते हैं, जहाँ पर हमारा वो ashiyana होगा, हम लोगों का उस आशियाने पर हक होगा, हम लोगों का हुक्म होगा। भले ही तुम दाल चावल बनाना, हम लोग दाल चावल ही खाएंगे, लेकिन अपना ashiyana तो होगा, उस पर अपना हुक्म होगा ना, अपने हिसाब से हम लोग करेंगे ना जो भी करना होगा, ठीक है, अपने हिसाब से जो भी काम करना होगा करेंगे। कभी भी हम लोग कुछ भी बना सकते हैं, जब मन करेगा हम लोग चावल बनाएंगे, जब मन करेगा दाल बनाएंगे, जब बनेगा हम जब मन करेगा तब हम लोग चाय बनाकर पिएंगे साथ में, और अपने आसपास के जो जितने भी लोग होते हैं पड़ोसी लोग, वो उनसे हम लोग बातें करेंगे। यहाँ पर शहर में तो कोई पड़ोसी भी नहीं है, शहर में बिल्डिंग होता है ना और पड़ोसी भी नहीं होता है, अपने काम से बस अपना काम रखना होता है शहर में लोगों को, ठीक है। तो बरकत अली एक दिन आकर ज़रीना से यही बोलते हैं कि चलो हम लोग पुराने वाले आशियाने में चलते हैं, जहाँ पर वो हमारा ashiyana होगा। ये तो बेटे और बहू का ashiyana है जिस पर उनका हक, उनका हुक्म चल रहा है, लेकिन वो हमारा पुराना वाला ashiyana, चलो वहीं पर चलते हैं जिस पर हम लोगों का हुक्म होगा। भले ही तुम दाल चावल बनाना, हम लोग वही खाएंगे, चाय पियेंगे, पड़ोसी से बातें करेंगे, पड़ोसियों से मिलजुल कर रहेंगे। हम लोग को कुछ होगा तो पड़ोसी है ना, हमें हमें देखने के लिए चले आएंगे, ठीक है। और उसके बाद से बस इसी तरह ज़िंदगी गुजरेगी, लेकिन हम लोग के आशियाने पर हम ही लोगों का हक होगा। और यहीं पर ये कहानी का दी एंड हो जाता है। लेकिन इस कहानी से सीख क्या मिलती है आप सभी लोगों को? सीख यही मिलती है कि अपने घर पर अपना ही राज होता है, जी भर के जितना चाहो जो चाहो वो कर सको, ठीक है। तो यहाँ पर कहानी का दी एंड हो जाता है। I hope आप लोगों को पूरा कहानी समझ में आया होगा। चलिए कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में आप लोग पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आए तो कमेंट में लिखकर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ गई है। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक करें, शेयर कर दे फटाफट अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके और इस कहानी को सुन सके और समझ सके कि अपना ashiyana अपना ही ashiyana होता है। लेकिन हाँ, ये तो मैं बात मैं बताना भूल ही गई, ashiyana ये कहानी को तो आप लोग समझ गए ना, लेकिन अभी मुसन्निफ़ यानी कि निगार अज़ीम के बारे में सारा इन्फॉर्मेशन अभी आप लोग नहीं समझे हैं। निगार अज़ीम के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है, चलिए उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि मुसन्निफ़ से क्वेश्चन पक्का है, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछा जाता है आप लोग के एग्जाम में। तो चैप्टर तो समझ गए, अब चलिए हम लोग समझते हैं मुसन्निफ़ के बारे में यानी कि निगार अज़ीम के बारे में। यहाँ तक अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेने वाली तो कोई बात ही नहीं है, बस इतना ही लिख, आप लोग तो अपने हाथ से भी लिख सकते हैं कॉपी में, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट।
हाँ, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ये रहा निगार अज़ीम का इमेज। इतना अच्छा ये तस्वीर नहीं है, क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है। अगर आप लोग गूगल पर सर्च करके इनका इमेज देखेंगे ना तो एकदम साफ और क्लियर दिखाई देगा। तो अच्छा है, बेहतर है आप सभी लोग के लिए कि आप लोग गूगल पर ही इनका इमेज देख लें, ठीक है, एकदम साफ और क्लियर आप लोग को वहाँ पर दिख जाएगा। फिलहाल यहाँ पर निगार अज़ीम के बारे में सारा डिटेल्स समझ लेते हैं। निगार अज़ीम अहद हाजिर की एक अहम अफसाना निगार है। निगार अज़ीम जो है ना अभी के ज़माने की एक मशहूर अहम अफसाना निगार है, बहुत अच्छा ये अफसाना लिखा करती हैं और इनका असल नाम, रियल नेम है मलिका मेहर निगार। याद रखिएगा, ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ दिया था। और भले ये निगार अज़ीम के नाम से मशहूर हो गई, लेकिन इनका रियल नेम क्या है, मलिका मेहर निगार। वह उर्दू दुनिया में मशहूर और मकबूल है। निगार अज़ीम जो है ना उर्दू दुनिया में मशहूर मकबूल है अपने अफसाना लिखने की वजह से, और ये अपने अफसाने यानी कि कहानी में ज़्यादातर औरतों के जज्बात को ज़ाहिर करती थी। उर्दू के अलावा इन्होंने ड्राइंग और पेंटिंग में भी एम ए किया है। याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछ देता है ऑब्जेक्टिव में, और इस बार पूछा भी गया था कि निगार अज़ीम उर्दू के अलावा किस सब्जेक्ट में एम ए की, तो वो था ड्राइंग और पेंटिंग में। उन्होंने सादत हसन मंटू की अफसाना निगारी का तनकीदी जायज़ा पेश करके जामिया मिल्लिया इस्लामिया से पीएचडी की डिग्री हासिल की। जो निगार अज़ीम है ना, सादत हसन मंटू जो कि ये अफसाना निगार है, यानी कि अफसाना लिखा करते हैं, तो सादत हसन मंटू की अफसाना निगारी का तनकीदी जायज़ा, तनकीद का मतलब होता है खरे खोटे की पहचान, तनकीद को हिंदी में कहते हैं आलोचना, यानी कि आलोचना लिखना। आलोचना का मतलब ये नहीं कि सिर्फ बुराई ही दिखाना, नहीं। सादत हसन मंटू की अफसाना निगारी में यानी कि ये किस तरह का अफसाना लिखते हैं, इनके अफसाना निगारी में क्या कमी है और क्या अच्छाई है, अच्छाई और बुराई दोनों लिख कर बता देना ही, अच्छाई और बुराई दोनों को लिख कर जाहिर कर देना ही तनकीद कहलाता है। तो निगार अज़ीम जो है ना सादत हसन मंटू की अफसाना निगारी का तनकीदी जायज़ा पेश की थी, यानी कि सादत हसन मंटू किस तरह के ये जो अफसाने लिखते हैं इसमें क्या अच्छाई है और क्या बुराई है, ये उन्होंने लिख कर पेश कर दिया था। और उसके बाद से जामिया मिल्लिया इस्लामिया कॉलेज से इन्होंने पीएचडी की डिग्री भी हासिल की थी। यहाँ पर ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन इस बार पूछा गया था कि निगार अज़ीम ने किसका तनकीदी जायज़ा लिया, किसकी अफसाना निगारी का तनकीदी जायज़ा लिया। ऑप्शन में दिया था सादत हसन मंटू। तो ये याद रखिएगा, अगर क्वेश्चन पूछे तो आप लोगों को एकदम सही टिक करके आना है, ठीक। इस वक्त ख़वातीन अफसाना निगारों में उनकी ख़ास पहचान यूँ भी बनती है कि उन्होंने ख़वातीन उन्होंने ख़वातीन के जज्बात व महसूसात और उनके मसाइल पर मुतअद्दिद अफसाने लिखे हैं। देखिए, अफसाना निगारी में ना निगार अज़ीम इसलिए और भी ज़्यादा मशहूर हो गई क्योंकि इन्होंने अपने अफसाने, अपने कहानी में औरतों के जज्बात व एहसास को एक आप बोल सकते हैं मेन पॉइंट बनाया। मतलब औरतों के एहसास और जज्बात, उनकी भावनाओं को अपने कहानी में डाल दिया, जिसकी वजह से और भी ज़्यादा ये मशहूर हो गई, ठीक है। आगे देखिए, इनके बारे में और भी डिटेल्स दिया गया है। निगार अज़ीम के अफसानों का पहला मजमुआ अफसानों का मजमुआ यानी कि कहानी का किताब। इनका पहला कहानी का किताब का नाम है, याद रखना है अक्स। ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ देता है। अक्स नाम का ये जो कहानी का किताब है ये निगार अज़ीम का पहला कहानी का किताब है जो कि 1990 में शाये हुआ यानी कि प्रकाशित हुआ। उसके बाद से एक और किताब प्रकाशित हुआ गहन नाम का, ये 1999 में प्रकाशित हुआ था। अफसानों के अलावा इन्होंने सफ़रनामे और तनकीदी तनकीद के मैदान में भी नुमाया काम की है, यानी कि अफसाना कहानी लिखने के अलावा निगार अज़ीम सफ़रनामे भी लिखे और तनकीद भी लिखी है। इन्होंने हरिचरण, एक मिनट, इन्होंने हरिचरण सिंह चावला की शख्सियत और फ़न का जायज़ा भी पेश किया था। हरिचरण सिंह के चावला की शख्सियत यानी कि उनके व्यक्तित्व और फ़न यानी कि आर्ट का जायज़ा पेश की थी। बहादुर शाह ज़फ़र की शख्सियत और उनकी शायरी पर भी उनकी अहम तनकीदी किताबें शाये हो चुकी हैं। बहादुर शाह ज़फ़र याद रखना है, बहादुर शाह ज़फ़र की शख्सियत यानी कि पर्सनालिटी, व्यक्तित्व और उनकी शायरी पर भी जो निगार अज़ीम है ना तनकीदी किताब लिखी है और जो कि प्रकाशित हो चुका है। निगार अज़ीम ने गर्द आवारगी नाम से एक सफ़रनामा भी लिखा था, जिसको सफ़रनामे को हिंदी में कहते हैं यात्रा वृत्तांत, ठीक है, तो इन्होंने सफ़रनामा भी लिखा था, याद रखना है।
तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है 10th class के उर्दू का चैप्टर नंबर 5 ashiyana नाम का चैप्टर पूर्ण रूप से कंप्लीट, टोटल कंप्लीट हो गया ना। कहानी भी बता दी मैं आप लोगों को और मुसन्निफ़ यानी कि निगार अज़ीम के बारे में सारा डिटेल्स आप लोग समझ गए, ठीक। I hope आप लोगों को पूरा चैप्टर समझ में आया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो मैं आप लोगों को बोल दे रही हूँ कि पहले ही आप लोग कमेंट में लिख कर पूछ लें, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ, ठीक है। शेयर नहीं किए फटाफट वीडियो को शेयर कर दे अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके। मैं जानती हूँ कि आप लोग हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं और यही सपोर्ट बरकरार रखिए, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें। मैं आप लोगों के इस सपोर्ट को दिल से धन्यवाद भी करती हूँ, शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोगों के सपोर्ट की वजह से ही तो इतना हमारा जो फैमिली है ये Gyapan Academy इतना बड़ा परिवार बन चुका है। तो जितना ही ज़्यादा आप लोगों का सपोर्ट रहेगा उतना ये परिवार बढ़ता चला जाएगा। तो सपोर्ट कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और चैनल पर अगर आप लोग नए आए हुए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। उससे होगा ये कि आप इस एकेडमी के एक हिस्सा बन जाएंगे, इस परिवार का हिस्सा बन जाएंगे और आप इस एकेडमी से जुड़कर अपनी तैयारी ज़बरदस्त तरीके से करके अपना result top of the best पा सकते हैं। तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले ताकि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।